नमस्कार भैया बहनों, मैं नित्यानंद सनवाल, कक्षा प्रथम, विषय हिंदी, नंदनी, भाग दो, सॉरी भाग एक, क्योंकि कक्षा प्रथम है तो हमारी जो पुस्तक है प्रथम में भाग एक है। और जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं, ये पेज नंबर सभी भैया बहन अपनी पुस्तक खोल लेंगे। पेज नंबर थर्टी फोर चौंतीस पेज नंबर थर्टी फोर निकाल लेंगे। इसमें ओ और औ की मात्रा का प्रयोग किया गया है इसमें, और इसका मैं अभ्यास जो पहले भी आपको जो है इनका एक बार मैं पहले भी आपको कॉपी में करा चुका हूँ, लेकिन ये आज पुस्तक में मैं आपको करा रहा हूँ इसका अभ्यास। जैसे ऊपर लिखा भी है अभ्यास, ठीक है, ये लिखा है ना अभ्यास, यहाँ पर कार्य लिख देंगे, कार्य नहीं लिखा मैंने लेकिन अभ्यास है, ठीक। और ये पेज नंबर ये चौंतीस है, इसको आप पेज नंबर चौंतीस निकाल लेंगे। ये प्रश्न नंबर एक है, एक है ये, ये प्रश्न नंबर एक एक है। निम्नलिखित अक्षरों को जोड़कर लिखिए। ये लिखा है निम्नलिखित, ठीक है, निम्नलिखित अक्षरों को जोड़कर लिखिए, ठीक। का नंबर है ग प्लस ओ की मात्रा प्लस भ प्लस ओ की मात्रा, तो ये हो जाएगा जैसे ये लिखा है उदाहरण में गो गा, गा में ओ की मात्रा गो, भा, भा पर बड़ी की मात्रा है भी, गोभी, क्या हो गया गोभी, ठीक है। इसी प्रकार से ख म प्लस ओ की मात्रा प्लस र, तो क्या हो जाएगा ये म प्लस ओ की मात्रा मो, माँ पर ओ की मात्रा लगा देंगे तो ये हो जाएगा मो र मोर। क्या हो जाएगा? मोर। ठीक है? ये औ औ ये स्वतः है, अपने आप में औ है ये। ठीक, प्लस सा सा से षटकोण इसको बोलते हैं, प्लस ये छोटी की मात्रा है, प्लस ध, ये छोटी की मात्रा जो है ध पर लगेगी। ठीक है, इसको आप जब मिला देंगे औषधि हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा? औषधि। औ ये है सा धा पर बड़ी की मात्रा औषधि, क्या हो जाएगा? औषधि। ठीक है, उसी प्रकार से ला, ला पर औ की मात्रा लाऊ प्लस का, का पर बड़ी की मात्रा की, क्या हो जाएगा? लौकी। क्या हो जाएगा ये? लौकी। ठीक है, इसी प्रकार से बोलना भी है और अपनी कॉपी में लिखना भी है इसको भी। ठीक, तो डबल काम हो जाएगा। एक तो आपकी पुस्तक में भर लेंगे आप और इसको फिर अपनी कॉपी पर भी इसी प्रकार से करने का अभ्यास करेंगे। माँ, माँ पर औ की मऊ प्लस सा प्लस आ का डंडा। माँ पर औ की मात्रा मऊ, सा पर आ का डंडा सा, क्या हो जाएगा ये? मौसा। क्या हो जाएगा? मौसा। ठीक है, फिर मऊ माँ प्लस औ की मात्रा मऊ प्लस सा, सा पर बड़ी की मात्रा क्या हो जाएगा? मऊ सी। माँ पर औ की मात्रा मऊ, सा पर बड़ी की मात्रा सी, मौसी। क्या हो जाएगा? मौसी। लिखा है का प्लस चा प्लस औ की मात्रा प्लस ड प्लस बड़ी की मात्रा, तो ये हो जाएगा का, चा पर औ की मात्रा चाऊ, डा, डा पर बड़ी की मात्रा डी, तो कचौड़ी। का, चा पर औ की मात्रा चाऊ, डा पर बड़ी की मात्रा डी, कचौड़ी। क्या हो गया आएगा? कचौड़ी। ठीक है, अब देखिए जा पर खा, छोटी की मात्रा, ये पहले छोटी की मात्रा लगी है, प्लस खा, यानी ये मात्रा जो है खा पर लगी है तो खी हो गया, प्लस ल, ल पे प्लस औ की मात्रा लौ, प्लस ना, ना पे आ का डंडा, क्या हो जाएगा? खा पर छोटी की मात्रा खी, ल पे औ की मात्रा लौ, ना पे आ का डंडा ना, खिलौना। क्या हो जाएगा ये? खी लौ ना, खिलौना। क्या हो जाएगा? खिलौना। ठीक है, समझ में आया ना? दोबारा आप देखेंगे, गौ, गपा ओ की मतलब गो, भा पर बड़ी ने भी, गोभी, मापा ओ की मात्रा मो, र, मोर, औ सा धा पर छोटी की मात्रा धी, औषधि, ला पर औ के लाऊ, का पर बड़ी की मात्रा की, लौकी, मा पर औ की मात्रा मऊ, सा पर आ का डंडा सा, मौसा, मौसा, मा पर औ की मात्रा मऊ, सा पर बड़ी की मात्रा सी, मौसी, का चा पर औ की मात्रा चाऊ, डा पर बड़ी की मात्रा डी, कचौड़ी। छोटी की मात्रा, खा पर छोटी की मात्रा खी, ला पर औ की मात्रा लाऊ, ना पर आ का डंडा ना, खिलौना। सही है। अब प्रश्न नंबर दो आया है ये, नीचे आप करेंगे चित्र पहचान कर सही नाम के सामने सही का चिन्ह लगाइए। ठीक है, चित्र पहचान कर सही नाम के सामने सही का चिन्ह लगाइए। ठीक है, अब ये क्या है, ये दो विकल्प दिए हैं, ये मोर कोयल, तो ये क्या है, मोर है कोयल है? मोर है ना, तो मोर पर आप जो है सही का निशान लगा दो। खा में गाजर लौकी, ये क्या है, गाजर है या लौकी? गाजर है ना, ठीक है, तो गाजर पर लगा देंगे। ठीक, अब देखिए ये लिखा है खिलौना हथौड़ी, ये क्या है, खिलौना है या हथौड़ी है, बताइए आप। खिलौने हैं ना, तो खिलौनों पर निशान लगा देंगे। केतली टोकरी, क्या ये केतली है टोकरी है? केतली, तो ये केतली पर हम निशान लगा देंगे। ठीक है, समझ में आया ना?
अब देखिए अगला पेज, अब अगले पेज में आप देखिए, हम्म, ये क्वेश्चन नंबर ये तीन है ऊपर वाला, क्वेश्चन नंबर तीन लिखा है, दिए गए चित्रों के सामने लिखे शब्दों को ओ, ओ की मात्रा या औ, औ की मात्रा लगाकर शब्द पूरा कीजिए। अब इनमें जो है ओ की मात्रा और औ की मात्रा लगा करके शब्दों को पूरा करना है। ये जो चित्र आप देख रहे हैं ये कौन सा चित्र है? खरगोश का। ये क्या है? नाव, नौका, ठीक है। और ये क्या है? धोबी। और ये क्या है? तोता। ये क्या है? फौजी। और ये क्या है? कोयल। सही है। अब आपको ये क्या है? खरगोश। तो ये लिखा है खारा। अब इसमें कौन सी मात्रा आएगी? गो, यानी ओ, ओ की मात्रा। तो यहाँ पर आप ओ की मात्रा लगा देंगे। ओ की मात्रा कौन सी होती है? ये वाली, ठीक है, ये वाली मात्रा यहाँ पर आ जाएगी। तो ये हो गया खरगोश, ठीक है। अब उसी प्रकार से अब यहाँ पे देखेंगे नौका, न पर औ की मात्रा, ये औ की मात्रा है तो औ की मात्रा लगा देंगे, नौका, नौका, ठीक है। अब ये, ये कौन है? धोबी, धा पर ओ की मात्रा, ओ की मात्रा लगा देंगे तो ये हो गया धोबी। यहाँ पर ये क्या है? तोता, ता पर भी हम ओ की मात्रा लगा देंगे, तोता। क्या हो जाएगा? तोता। ये कौन है? फौजी, यानी सिपाही, ठीक है। तो फ, फ पर औ की मात्रा लगाएंगे, फौजी, फौजी, ठीक है। यहाँ पर ये कोयल है, क पर ओ की मात्रा को या ल, कोयल, ठीक, समझ में आया ना? दोबारा आप देखेंगे, ये लिख, लिख गया खरगोश, नौका, धोबी, तोता, फौजी, कोयल, ठीक है। अगला देखेंगे नीचे, अब इनको मिलान करना है। चित्र पहचान कर सही मिलान कीजिए। क्या करें? चित्र पहचान कर सही मिलान कीजिए। ठीक, जैसे ये का का नंबर है तो ये क्या है? औषधि, यानी दवाई की शीशी है ये। ये औषधि बोलते हैं इसको। ये जो है देखिए आप, ये औषधि पर लगा है, औषधि लिखा है यहाँ पे, तो ये औषधि पर लगा दिया। ठीक है, इसी प्रकार से आप देखिए ये खा है, ये का नंबर है और ये खा नंबर है। ये क्या है? खिलौने। अब यहाँ पे खिलौने कहाँ लिखा है? ये सरोवर लिखा है, ढोलक, औजार, ठीक है, गोभी, खिलौना। तो ये खिलौने, तो खिलौने पे इसको आप यहाँ मिला देंगे। ठीक है, समझ गए ना बात को? ये हो गया। ठीक, अब ग, ये ग नंबर है, ये क्या है? तालाब, सरोवर भी बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं? सरोवर। तो इस सरोवर कहाँ लिखा है? ये लिखा है, तो ये सरोवर पर मिल जाएगा। ठीक है, ये सरोवर हो गया। ठीक, ये क्या है? गोभी। यहाँ पर कहाँ लिखा है गोभी? ये लिखा है गोभी, तो ये गोभी पर मिलान कर देंगे। ठीक है, अब अड़ा, तो ये क्या है? औजार। ठीक है, तो औजार ये लिखा है, तो यहाँ पर हम मिलान कर देंगे इस तरह से। ठीक, ये क्या है? ढोलक। क्या है ये? ढोलक। चार नंबर पर ढोलक है। ये कहाँ लिखा है? ये लिखा है, तो यहाँ पर ढोलक पर हम जो है ये लगा देंगे, ढोलक को ढोलक से मिलान कर देंगे। समझ में आया ना आपके? तो इस प्रकार से दोबारा आप देखेंगे, ये औषधि है, औषधि पर औषधि लगा दिया। ठीक है, ये खिलौने हैं, खिलौना लगा दिया। सरोवर है, सरोवर पर लगा दिया। और ये गोभी है, गोभी पर लगा दिया। ये औजार है, औजार पर लगा दिया। ये ढोलक है, तो इसको ढोलक से मिलान कर दिया। ठीक है भैया बहनों, समझ में आ गया होगा। इसको आप अपनी पुस्तक पर भी इसी प्रकार से फिल करेंगे इसको। और ये जो पहला वाला प्रश्न है, यानी थर्टी फोर पर पहला वाला जो प्रश्न है, इसको अपनी उत्तर पुस्तिका पर भी उतार लेंगे। ठीक है, आज का कार्य मैं यहीं समाप्त करता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार।